नमस्कार दोस्तों, मैं KP गुप्ता आपको आज एक अद्भुत रेलवे यात्रा के बारे में बताना चाहता हूँ। ये है Inlandsbanan, ये स्वीडिश देश की एक अद्भुत ट्रेन है। स्वीडन की देश में ये बहुत ही सुंदर इलाकों से गुजरती है। ये ट्रेन एक ऐसी ट्रेन है कि आप इस ट्रेन में कहीं पर भी उत, किसी भी जगह उतर सकते हो, किसी भी जगह से चढ़ सकते हो और बहुत धीमी गति की ट्रेन है। ये सुपरफास्ट ट्रेन नहीं है। और इस ट्रेन की जो खिड़की है वो सामान्य खिड़की नहीं है, खुशी देने वाली खिड़की है, जहाँ से आप स्वीडन के आंतरिक हिस्सों को देख सकते हैं। ये चलती कम है, ब्रेक ज़्यादा लगाती है और अनगिनत स्टाफ हैं। इसके अंदर न कोई पेंट्री होती है, न ही खाने का सामान। पर भूख लगी हो तो पटरी के साथ गुजरने वाले सड़कों पर जो रेस्टोरेंट स्थित है वहाँ खाना भी खा सकते हैं। ट्रेन रुक जाएगी आपके लिए। यदि आप ट्रेन के खिड़की से देख रहे हैं, आपको स्ट्रॉबेरी दिख रही है और आप यदि खाना चाहते हैं तो ड्राइवर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं और आप वो स्ट्रॉबेरी खा सकते हैं। फ़ौरन अर्जी मर्जी हो जाएगी। ब्रेक लगा और सफ़र का मज़ा लीजिए। उन्नीस सौ सात से उन्नीस सौ सैंतीस के बीच में ये बनी रेलवे लाइन कभी लकड़ी होती थी, लेकिन आज पर्यटन, प्रसन्नता, सुख, शांति की ट्रेन है। ये किसी मुकाम की यात्रा नहीं है, मन की यात्रा है, माइंडफुलनेस की यात्रा है, आनंद की यात्रा है। ये स्वीडन के लाल घने जंगलों को, जलाशयों को आप तक घूम ले जाती है, सुंदर गांवों तक ले जाती है। यह स्पीड के अवधारणा के खिलाफ केवल इकतीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार चला। ये क्रिस्टियन से से कोरोना तक चलती है। आपकी इस ट्रेन की यात्रा की जानकारी W Inlandsbanan dot S E पर जाकर देख सकते हैं। सामान्यतः इस ट्रेन का किराया सोलह हजार दो सौ पचास है। इस ट्रेन का जो दूसरा महत्वपूर्ण स्टॉप है मोरा, जहाँ पर आप सीलियन लेक पर, सिलजन लेक पर घूम सकते हैं। ओस्टरमंड भी एक महत्वपूर्ण स्टॉप है जहाँ पर ऐतिहासिक इमारतों को देख सकते हो और यहाँ पर साइकिल चलाने के लिए बहुत ही खूबसूरत ट्रैक उपलब्ध हैं। सोरसले और भी बहुत ही अच्छी जगह है, यहाँ पर फिशिंग टाउन है।
गलीवेर के अंदर, गली के अंदर, पृथ्वी के अंदर जा सकते हैं और आप बहुत खदानों का मज़ा ले सकते हैं। ये बहुत अद्भुत ट्रेन है। यदि आप स्वीडन जा रहे हैं तो एक दिन तो ज़रूर गुजारिए Inlandsbanan train में। मैं KP गुप्ता आपका इस ट्रेन में स्वागत करता हूँ। Thank you.